नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों यह जो पोधा मैं हाथ में पकड़ा हूँ इस पोधे का नाम है हड़ जोड यह हड़ी जोडने वाला एक आयरवेदिक अउसदी है और इस जड़ी बूटीक बनावट कुछ इस तरह से होता है पत्ता भी आप देख लीजिए और यह एक बेलनुमा पोधा होता है जो कि किसी पेड के सहारे या जाड़ी के सहारे या फिर इस तरह से दिवाल के सहारे या काफी दूर तक फैलता है दोस्तों इस जड़ी बूटी में खूबिया है कि इसके तनाव को तोड़कर अगर मिट बूटी में लगा दिया जाए रख दिया जाए या फेक भी दिया जाए तो यह पोधा बनने लगता है और हम दोस्तों, अलग-अलग भासाओं इस जड़ी बूटी के और भी नाम है आप देख लीजिए पहचान लीजिए आप इसे किस नाम से जानते हैं हमें कोमेंट कर ज करता हूं आपको बताना चालू करता हूं अब इसके भाइदे जानने तो दोस्तों इस आयर वेदिक जड़ी बूटी क्टु मैं तनह युद्स कर इसका रस दस एमल निकाल कर उससे थोड़ा गुनगुना यानि गरम करके दमा रोगी को पिलाने से फाइदा होता है और अस्तमा वाले को भी पिला सकते हैं दोस्तों यह जड़ी बूटी हट जोड पेट रोगम भी फाइदे मंद है अगर उल्टा पुल्टा जादे मसालेदार खाना ख वज़े पेट खराब हो जाता है तो यह जो आप पत्ता देख रहे हो हथ जोड का पत्ता इस पत्ते को पीशकर इसका स्वर्स निकाल लीजिए ज्यादे नहीं दस एमल निकाल लीजिए और जिनको पेट मगयश हो ऐसीड़ीटी या फिर हाजमा खराब और पाचन किरिया ख और दोस्तों इसके पत्ते का रस निकाल कर पीने से बवासीर रोगम भी फाइदा होता है। या गर्मी रोग कहा जाए या फिर सिपलीस रोग कहा जाए तो ये सब रोग जो हैं एक दूसरे से मिलते जूलते हैं। तो इस तरह रोग में इससे सुखाकर पाउडर बनाकर रखे हैं तो ठीक है नहीं सुखाकर पाउडर बनाना पड़ेगा। और इसके पाउडर साथ में और दो जड़ी बूटी मिलाना है उस जड़ी बूटी के नाम है ताल मखाना और दाल चीनी जैसे माल लीजिए 10 ग्राम आपने इसका पौडर ले लिया हट जोड का तो 15 ग्राम ले लिजिए ताल मखाने का पौडर और 15 ग्राम दाल चीनी का पौडर तीनों जड़ी बूटी जितना पौडर बनता है उतना ही आप मिश्री के पौडर मिला लीजिए या फिर सक्कर मिला लीजिए चीनी मिला लीजिए या मैं आपको बनाने के तरीका बता रहा हूँ आप ज्यादा भी बना सकते हैं जरूरत पढ़ने पर तो दवा बनाने के बाद आप 14 दिनों तक सेवन कीजिए सुबा साम तीन तीन गराम दूद के साथ और परहेज में तेल मसाला मतन मचली खटा समान अधिक मसालेदार तो सेवन करना ही नहीं है क्योंकि यह रोग भी गर्मी का रोग है जितना अधिक ठंडा ठंडा समान सेवन करेंगे उतना ही अच्छा होगा फाइजा जल्दी होगा अगर हो सके तो आप मातर दही भात दही भात 14 दिनों तक सेवन करें बाकी कुछ भी न खाएं और किसी किसी को दही नहीं सूट करता हो तो वह दूद भात भी खा सकता है 14 दिनों तक लेकिन हाँ खाना तो बिल्कुल साधा ही होना चाहिए, किसी भी तरीके का मसालेदार नहीं होना चाहिए, बस इतना याद रखिए ऐसे आप मून के दाल के खिचड़ी भी बना कर सेवन कर सकते हैं, जब तक आपका ये दवा का कोर्स चलता है और अगर 14 दिन में फाइदा नहीं हुआ तो डोज बढ़ाना भी पड़ता है, 40-45 दिन तक भी सेवन करना पड़ता है, लेकिन बीच बीच में छोड़ छोड़के दोस्तों इसके इतने ही फाइदे नहीं हैं, और भी फाइदे हैं, जैसे मान लीजे किसी इस्तिरी गलिकोरिया है, प्रदल रोग है, सफेद पानिक शिकायत है, जोकि योनी मार्क से लसलसा पदार सफेद सफेद गिरता रहता है, जिसके वज़े से इस्तिरीयों को सरीर केल और कीम कुमी को वजे से रखस बूखार भी रहने लगता है जिसके वज़े से हुआ इस्ती चलने फिरने में तकलीफ महसूस करती है तो ऐसे इस्तिरियों के लिए भी ये काफी फाइदे मंद है ये हत जोड का जो ये देख रहे हो डंटल इस डंटल को पीश कर इसका रस निकालिए कम से कम 10 अमल और उस रस को आप सुबह खाली पेड सेवन कीजिए स्वाद के लिए आप मिश्री मिला सकते हैं या फिर डायरेक्ट पाड़ूआ हो जाता है और थोड़ा मधूर सुआद भी है बाद में लगता है दोस्तो इस जड़ी बूटी की अंदर केल्सियम मात्रा बहुत ही अधिक पाया जाता है इसलिए ये हड़ी को जोडने के काम करता है दोस्तों अक्सर उम्र बढ़ने के साथ साथ बहुत लोग पीस कर पौडर बना लीजिए और सौ गराम पौडर में सौ गराम उरद के दाल उरद के दाल पीस कर पौडर बना लीजिए और सौ गराम बबूल की फलीक पौडर सभी पौडर को दस या पंदरा गराम तिल के तेल डाल कर कड़ाई में भूज लीजिए और भूनने के तो घुटनों के दर्द में आराम मिलेगा क्यूंकि दोनों चीज केल्सियम को बढ़ाने काम करता है। तो सुबा साम ढ़ाई ढ़ाई ग्राम गरम दूद साथ सेवन कीजिए तो हड़ी जल्दी जल्दी जुड़ेगा और अगर पौडर नहीं है ताजा ताजा मिल रहा है तो आप 10-15 एमल तक इसका जूस सुबा साम सेवन कर सकते हैं तो भी हड़ी जुडने में यह मदद करेगा दोस्तों बहुत से लोग है कमर दर्द से परिसान रहते हैं रीड के हड़ी में दर्द रहता है या पीट के हड़ी में दर्द है तो उनके लिए भी यह काफी फाइदे मंद है इस जड़ी बूटिक पीस कर पाउडर बना लीजिए पाउडर बनाने के लिए पहले इसे पाउडर बना लीजिए और इमली के बीज का पाउडर दोनों पाउडर मिलाकर चार-चार ग्राम सुबा साम सेवन कीजिए उपर गरम दूद पीजिए और मसालेदार खाना बंद कर दीजिए तो ही फाइदा होगा क्योंकि कोई-कोई दर्द जो है एसी डीटी का होता है ग तो घाव भी सूखने लगता है और बहुत सैसे घाव होते हैं जो जल्दी नहीं ठीक होते हैं तो इस जोड के पत्ते और नीम के पत्ते दोनों पत्तों मिलाकर पीश कर अगर छोपते हैं तो फाइदा और जल्दी होगा दोस्तों इस जडी बूटी पत्तों को अगर पीश कर पेश्ट बनाकर जले हुए स्थान पर छोपते हैं तो जलन कम होता है और जले हुए स्थान पर जो बाद में सफेदी पर जाता है उजला उजला वाइट वाइट दाग हो जाता है वह दाग भी नहीं होने देगा या ज पवासीर रोगम भी या फाइदे मन्द है इसके पत्तों को या फिर तनाओं को पीश कर दस से लेकर 15 अमल तक इसका स्वरस यानि जूस पीने फाइदा होता है या खून को रोकने भी काम करता है और अगर पैरिया गोजे से दांस से खून मुआद निकलता है तो उसमें भी आ खून को रोकने काम करता है रोक देता है और अगर मान लीजी आपको इसका पौडर नहीं मिल रहा है तो आप इसके ताजे ताजे डंटल को ही चबा चबा कर थूकिए तो भी आपके दातों से खून मुआद का निकलना बंद हो जाएगा तो चलो दोस्तों इस महातपुर ज